Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वेजिटेबल से बना बिल्कुल एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। तो इसे मैंने नाम दिया है veglet का। तो full video ज़रूर देखिए, I am sure आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास जो बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आगे आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है और इसमें मैं ये ले रही हूँ सौ से डेढ़ सौ ग्राम करीब पालक है। इसको मैंने अच्छे से धो के और चॉप कर लिया है महीन महीन। और इसके बाद मैं ले रही हूँ ये दो grated potato हैं जिनको मैंने ग्रेट कर लिया है। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ इसमें वेजीज। तो ये carrot है ग्रेटेड थोड़ी सी, ये एक छोटा tomato है जिसको मैंने छोटा छोटा चॉप कर लिया है, और ये एक onion है। इसमें आप चाहें तो कोई और भी आपकी पसंद की वेजीज ऐड कर सकते हैं, या आपको इसमें से जो वेजी पसंद नहीं है वो हटा सकते हैं, लेकिन पालक तो मस्ट है, पालक तो आपको डालना है। और ये वन कप बेसन है। इसके बाद मैं ये ले रही हूँ फोर टेबल स्पून चावल का आटा है, मार्केट में भी अवेलेबल होता है, नहीं तो आप घर में भी पीस के इसको बना सकते हैं। इसके बाद मैं ले रही हूँ one tablespoon ginger garlic paste और ये एक छोटी हरी मिर्च है जिसको मैंने महीन महीन चॉप कर लिया है। और ये थोड़ा सा धनिया पत्ती है जिसको मैंने महीन महीन चॉप कर लिया है। अब इसके बाद हम इसमें स्पाइस ऐड करेंगे। तो ये वन टीस्पून सॉल्ट है, आप अपने taste के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। इसके बाद ये one teaspoon red chilli powder है, आप इसकी जगह चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं इसमें। इसके बाद मैं डाल रही हूँ ये वन टीस्पून chaat masala है, इसमें भी नमक होता है इसलिए आप नमक अपने taste के अकॉर्डिंग डालिए। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून ये black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर। और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे सब चीज़ों को। और अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करूँगी। ये देखिए मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करूँगी मैं इसका एक गाढ़ा बैटर बनाने के लिए। धीरे-धीरे पानी डालकर ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएंगे।
और फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है, बिल्कुल ऑमलेट जैसा लगता है, मतलब बिना अंडे का ऑमलेट। इसीलिए मैंने इसको नाम दिया है veglet. और आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए, मैंने इसका एक बैटर रेडी कर लिया है, गाढ़ा बैटर, और इसको हम 10 से 15 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और बैटर भी हमारा एकदम से सेट हो गया है। और अब मैं इसमें डालूँगी one fourth teaspoon baking soda. तो अब इसको डालने के बाद हम एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए, जिससे ये फ्लफ़ी हो जाएगा और जो हमारे veglet हैं वो बहुत सॉफ्ट बनेंगे। तो देखिए एक से दो मिनट हो गए हैं और हमारा जो बैटर है काफ़ी फ्लफ़ी हो चुका है। तो इधर मैंने एक पैन रख दिया है प्री हीट होने के लिए और इस पर मैंने डाला है वन टेबल स्पून oil. अब इसमें मैं डालूँगी थोड़े से मस्टर्ड सीड्स यानी राई के दाने और थोड़े से सफ़ेद तिल यानी सीसम सीड्स। इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और सफ़ेद तिल तो फ़ायदेमंद भी बहुत होता है। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पोर्शन डाल दूँगी और इसको हम बिल्कुल गोल कर देंगे इस तरीके से हिला के। और थोड़ा मोटा ही हमें ये बनाना है, एकदम से थिक नहीं बना, थिन नहीं बनाना, चीले की तरह थोड़ा सा मोटा बनाना है हमें। और अब इसको हम ढककर चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर सिकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और एक तरफ से ये सिक चुका है। देखिए कितना प्यारा इसमें कलर और टेक्सचर आया है और स्मेल भी उतनी ही अच्छी आ रही है, बहुत लाजवाब खुशबू आ रही है इसमें से। तो अब मैं थोड़ा सा ऑयल और ऐड करूँगी, करीब वन टेबल स्पून के करीब, जिससे ये नीचे की तरफ से भी अच्छे से सिक जाए। तो ऑयल ऐड करने के बाद मैं इसको ढक कर again four to five minutes medium to low flame पर कुक करने के लिए छोड़ दूँगी। अब देखिए फोर टू फाइव मिनट्स हो चुके हैं और हमारा जो veglet है वो भी अच्छे से सिक चुका है। दोनों तरफ से गैस को ऑफ कर देंगे और अब मैं इसको कट कर लूँगी। थोड़ा सा आप इसको ठंडा होने के बाद ही कट करिए, क्योंकि गर्म ये सॉफ्ट रहता है तो सॉफ्ट में टूट सकता है। तो थोड़ा सा ठंडा हो जाए जब मैं इसको कट करूँगी। मैं पिज़्ज़ा की शेप दे रही हूँ, आप चाहें तो इसको वैसे भी सर्व कर सकते हैं बिना कट किए हुए। बच्चों को लेकिन पिज़्ज़ा बहुत अच्छा लगता है तो मैं इसको पिज़्ज़ा की शेप दे रही हूँ। तो ये देखिए मैंने कट कर लिया, अब इसको मैं सर्व कर दूँगी।
इसकी प्लेटिंग कर दूँगी और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें दोनों तरफ़ से। और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स और बिल्कुल हेल्दी नाश्ता है, इतनी सारी वेजीज इसमें है और बिल्कुल कम तेल में सिकता है। तो देखिए फ्रेंड्स रेडी है हमारा veglet का वेजीज से बना टेस्टी नाश्ता। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए और अगर आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thanks for watching friends.